दोस्तो इंडिया की सबसे पहली मोटो स्कूटर होंडा डियो अभी अपना बीए सिक्स अफदार में आ चुका है और दोस्तो मुझे लॉक्डाउन के पहले ये रिव्यू करने को मिला था और आज मैं आप लोग को होंडा डियो की जो स्टैंडर्ड मोडल हैं ना कि डिलक्स म दोस्तो अगर आप पहली बारे चैनल में है और वीडियो आपको अच्छा लगता तो चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा के हमारे सारे लेटेस्ट कंटेंट से सबसे पहले बने रही है और तबेंगॉल राइडर फैमिली का एक अटूठ हिस्स देखने को मिलेगा बाकी सारी चीज़े बिलकुल ही सेम है अभी इसमें बीए सिक्स आ चुका है और फैल इंजेक्शन आ चुका है और यह आप कह सकते दोस्तों कि होंडा एक्टिवा 6G में जो मेकानिकल से वही चीज़े लगभग इसमें भी दिया गया है और दोस्तों अब चाहे तो उस नंबर पर लॉकडाउन के बाद कॉल करके यह माई डीटेल्स और और भी डीटेल्स जान सकते हैं और मेरी इस्टाग्रम आईडी में मुझे फॉलो भी कर सकते हैं दिस्क्रिप्शन में मेरा इस्टाग्रम आईडी का लिंक भी दिया रहेगा दोस्तों और आपको 0.3 BHP कम मिलेगा और टॉर्क आपको 0.1 Nm ज्यादा मिलेगा और पीक RPM जो था वो सब भी इस इंजिन में चेंज हुआ है और अभी इसमें फॉल इंजेक्शन तो आही चुका है और इसी के सासथ ESP यानिकी Enhanced Smart Power और ACG साइलें स्टार्टर मोटर यानिकी बिना चटके का सेल्फ स्टार्ट वाला सिस्टेम आपको यहाँ पर मिल जाएगा दोस्तो अभी भी यह एक BS6 कंप्लाइंट फैन कूल सिंगल सिलिंडर फुल इंजेक्टेड इंजिन है जिसमें HETN की होंडा इको टेक्नलोजी का जो सिस्टेम हो पहले से आता था अभी भी इसमे ले लेगा दोस्तों आप देख सकते हैं यही इंजिन की इसके फॉंक्शन से और इंजिन आप जैसे ही देख सकते हैं पहले जैसा ही इसका जो ले आउट है वो ले आउट दिया गया है आप पहले जैसा स्टार्ट के प्रॉब्लेम्स और सुभे स्टार्ट के प्रॉब्लेम cold weather में starting वाली problem इन सब चीज़ों से आपको छुटकारा मिल जाएगा और इसके जो graphics है दोस्तों, graphics भी पूरी गारी का अब change हो चुका है पीछे की जो suspension आप देख रहा है दोस्तों, ये पहले non-adjustable था अभी ये 3-step adjustable suspension पीछे की तरफ दिया गया है और एक बहुत बड़ा जो complaint था सामने की तरफ, spring loaded suspension आया करता था अभी इसको change करके इसमें telescopic suspension आइड किया गया है जो की customers को बहुत दिनों से मांग था और इसमें आप देख सकते दोस्तों, आगे की तरफ बड़े 12-inch के wheels लगा गया है फिलहाल यह black color के आप देख सकते steel wheel से, अगर आप deluxe model लेंगे तो उसमें आपको golden color के rims मिलेंगे दोस्तों इसी के साथ-साथ कुछ minor tweaks यहाँ पर body में आपको देखने को मिलेगा बहुत सारी जगाव पर आपको carbon fiber के यहाँ पर finish देखने को मिलेंगे आगे की तरफ जो side की तरफ अब देख सकते है और Dio हमेशा से ही young generation की तरफ targeted एक scooter है तो उसी साथ से अगर आप देखे तो बहुत सारी जगाव पर आपको sharp cuts and creases और design में थोड़े बहुत tweaks देखने को मिलेंगे वैसे basic design जो है वो बिलकुल ही same है दोस्तो इसी के साथ साथ जो food board है food board का size मुझे लगा कि food board का length वो थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है और battery compartment भी अभी आपको food board में मिलेगा पीछे की तरफ भी दोस्तो आप देख पाएंगे कि पीछे की तरफ भी अभी आपको carbon fiber के finish देखने को मिल जाएंगे वैसे दोस्तो जो food board है वहाँ पे बैटरी देने का एक problem यह है कि जादा पानी में अगर आप चला रहें तो पानी अंदर जाने का थोड़ा सा डर रहता है तो इसके बारे में आप ज़रूर ध्यान रखना दोस्तो इसी के सासथ weight of 1 kg बढ़ चुका है और ground clearance 2 mm पहले से बढ़ चुका है और इसके handlebars और switch gear में भी आपको बहुत ज़्यादा बदलाओ देखने को मिलेगा अभी आपको pass light switch मिल जाएगा switch gear quality पहले से change हो चुका है और इसमें अभी आपको silent starter के साथ साथ engine kill switch आपको मिल जाता है जिसके साथ self start switch integrated है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है तोस्तो यह standard model है इसलिए आपको basic सा meter मिलेगा अगर आप इसका deluxe model लेते हैं तो उसमें आपको full digital meter मिल जाएगा engine malfunction light को add किया गया है उपर की तरफ जिस हिसाब से आप अपने full injection technology का जो health है उसको अच्छी तरह से check कर सकते है और कोई भी अगर problem हो system में ECU में तो यह blink करके आपको indication देता रहेगा वैसे meter बड़ा है readable है इसके जो digit से वो आप अच्छी तरह से पर सकते हैं दोस्तो आते है की slot की तरफ तो की slot में आपको अभी external fuel filler system दिया गया है यानि कि एक बहुत अच्छी बात यहां पर आता है यह कि इसमें अभी external fuel filler cap है वो दिया गया यानि कि आपको seat खोलने का जरूरत नहीं है और पीछे की तरफ आप देख सकेंगे यह fuel filler cap लगा गया है हाला कि इसका जो fuel tank capacity वो पहले जैसा ही 5.3 liters आता है और आगे की तरफ आप देख पाएंगे glove box भी left hand की तरफ आपको key slot के मिल जाएंगे दोस्तों आप इसके stickers वगेरा देख सकते हैं जो कि पहले से मुझे लगा है कि काफी यहां तक change किया गया है और पीछे की तरफ आपको do की यह जो badging है वो देखने को मिल जाएगा mirrors की अगर बात करें दोस्तों तो mirrors बिलकुल ही पहले जैसा ही है आप आगे की तरफ देख सकते हैं दो glove box यहां पे छोटे छोटे pockets दिये गया है और mirrors बिलकुल पहले जैसा ही इसमें आता है अब दोस्तों यहां पे अगर हम और भी changes की बारे में बात करें तो obviously यहां पे fuel injection आने के वज़े से mileage में आपको increase देखने को मिलेगा यानि की 3-4 km जादा mileage फ्रती लीटर में आपको मिल जाएगा underseed storage में कोई यहां पे change नहीं है बिलकुल ही पहले जैसा ही 18 liters का underseed storage यहां पे दिया गया है जो की मेरे ख्याल से थोड़ा से जादा हो सकता था दोस्तों pocket की बारे में जैसे आपको मैं बता रहा था दो छोटे-छोटे pockets आगे की तरफ दिया गया है और इसमें दो hooks भी आते हैं अपने सामान वगरे को टागने के लिए और अब देख सकेंगे food boat का जो size है यह मुझे लगा है कि काफी हद तक increase हो चुगा है और जिन लोग पूछते कि gas cylinder ले जा सकते या नहीं उनके हिसाब से मेरे ख्याल से अच्छा होगा और दोस्तो इसमें एक optional side stand engine cut off system का सुविदा दिया गया है आप चाहे तो इसको ले सकते है चाहे नहीं भी ले सकते है यानकि system इसमें लगा गया है यानकि जैसी ही आप side stand डालेंगे engine off हो जाएगा और किसी भी हालत में side stand डाले हुए हालत में आप काड़ी को चला नहीं सकते ये system अगर आप चाहे तो optional है आप ले भी सकते है और आगे की तरफ वही आपको all time एक जो DRL लगा हुआ है LED DRL है बिल्कुल पहले जैसा ही मिल जाएगा और front portion आप देख सकते दोस्तों design में यहाँ पे कोई भी changes थे ही है और बहुत ही prominent सा body mounted आपको headlamp मिल जाएगा और इसमें आपको halogen मिलता है DLX model यानकी DLX model लेंगे तो उसमें आपको LED headlamp मिलेगा और side में जो indicators आप देख रहे हैं दोस्तों यह भी clear lens वाला turn indicators इसमें लगा गया है आप देख सकते हैं बहुत ही macho सा design यहाँ पे किया गया है और DO हमेशा से ही college student के तरफ targeted है और नौजवानी की तरफ targeted एक scooter है तो इसलिए full fiber body आपको मिलेगा और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकेंगे जो hooks है और hooks कुछ इस तरह का दिया गया है retractable hooks यहाँ पे नहीं है fixed type के hook है और seat जो है दोस्तों यह बिलकुल ही पहले जैसा ही बहुत ही आरामता, comfortable seat है और seat में यहाँ पे कोई भी changes मुझे देखने को नहीं मिला है seat length अभी 625 mm है दोस्तों आगे की तरफ आपको telescopic suspension मिल जाएगा और पहले जैसा ही इसमें drum brakes आते है दोनों ही तरफ आपको 130 mm के drum brakes देखने को मिलेंगे और आगे की तरफ आपको 90 by 90 12 inch diameter वाले wheels मिलेंगे 90 by 90 इसका tire size है जो की पहले भी यही था अब इसमें कोई भी disc का option नहीं मिलता है क्योंकि DO इनका entry level scooter है तो इसे कोई भी disc का option आपको नहीं मिलेगा पीछे की तरफ 90 by 100 size का 10 inch का wheel जो पहले भी था वही मिलता है पीछे की तरफ भी आपको drum braking मिलेगा वैसे braking मेरे ख्याल से decent है और इसके जो muffler आप देख सकते हैं दोस्तों muffler cover इसके जो exhaust के जो cover है उसको भी अब change किया गया है और दोस्तों अगर हम बात करें ground clearance की तो 160 mm इसका ground clearance है 105 kg इसका curb weight है और जो seat height है यह 765 mm है यानि कि किसी भी height के Indian riders इसको चला सकते है और ladies के लिए भी इस scooter बहुत ही perfect scooter माना जाता है और दोस्तों अगर हम इसके mileage के बारे में कहें तो 46 to 50 km या फिर 50 के ज़्यादा भी आपको highways पर मिल सकता है और overall अगर performance के बात करें तो performance यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ आपको अंतर देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि बहुत ही minute changes यहाँ पर engine के power and top figures में हुआ है बात करें यहाँ पर extra room price Kolkata की तो standard model जो मैं अभी आप लोगो दिखा रहा हूँ इसका price 64,600 रुपीज है और deluxe model लेंगे तो around 3,000 रुपीज आपको ज़्यादा देना पड़ेगा और Honda के after sales service भी बहुत ही अच्छा है इंडिया के अंदर तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़र बताईए शेर कीजिस वीडियो का अपने दोस्तों के साथ तक तक यू, थाओचिए और यूज रवाचिए, और अव्यजिए। झाल झाल